हेलो और वेलकम एवरीबन तो मैंनेम इस सानेदे और मैं हूँ आपका एकोनामिक्स फैकल्टी और बिजनेस फैकल्टी फॉर क्लास 11 और 12 फाइनली हम एक और अमेजिंग और इंट्रेस्टिंग वीडियो के अंदर आचुके हैं जो कि हमारा NCRT Solution Part 2 है Principles of Management का बिटा ये चाप्टर इतना important है और इतना जादा जरूरी है कि मैं इसको शब्दों में कैसे बया करूँ इस चाप्टर में इतना सब कुछ है कि इसमें से case studies ना जाने कितनी सारी पोची जा सकती है मतलब आपके पास endless case studies हैं जो इसके अंदर से निकाली जा सकती हैं और बनाई जा सकती हैं आपके exam purposes के लिए तो इन NCRT questions को करना और उनके solutions को करना आपके लिए बहुत जादा जरूरी हो जाता है क्योंकि जब आपसे direct question पूछा जाता है या फिर आपसे कोई ऐसी बात करी जाती ही जिसे कोई topic का explanation मांगा जाए जब आपको topic कंठस्त याद हो रटा हुआ नहों conceptually याद हो तो आप differentiate कर पाते हो कि हम किस topic या किस principle या किस management के उस point की बात कर रहे है जो की हमारे answer को satisfy करे basically मैं अगर आपको breakdown करूं case studies को कैसे करा जाता है या किस हिसाब से पूछी जाती है तो मैंने एक चीज़ ज़रू notice करी है ठीक है मैं वह अभी आपको class start करने से पहले बताऊंगा और ऐसी और amazing videos देखने के लिए आप Magnet Brains चैनल को subscribe कर सकते हो जहाँ पर UP board, MP board, CVSE board doesn't matter आप कौन से board से हो आप सारे के सारे लोग आके यहाँ पर videos देख सकते हो from KG1 to 12 तो आपको सारी के सारी videos मिल जाएंगी एकदम निशुलक, सारे दिसर की videos चाहिए, Magnet Brains पर आपको मिल जाएगी notes भी चाहिए तो description box में link है, link को press करके आप notes भी avail कर सकते हो thank you so much everyone, चलिए जी, हम चलते हैं topic के उपर अच्छा जो मैंने realize किया है by far जो मैंने realize किया है by far बिटा एक चीज़ काफी जादा important देखने को मिलती है case studies में is that कि case study का एक pattern होता है case study का एक ना एक pattern होता है case study का एक pattern होता है क्या pattern है sir case study का? पहले तो आपसे खूब अपरमपार बाते लिखी जाएगी खूब बाते लिखी जाएगी मतब खूब सारी बाते ऐसी पूरी अपरमपार बाते लिखी जारी है पूरी कहानी सुना ही जारी है अच्छा इसमें important point क्या है सबसे पहले जो यह जो starting का आता है आप क्या होता है case study में बिटा आप किसी company को जानते नहीं हो आप किसी company को जानते नहीं हो उसके अंदर तो भई यह introduction ही चल रहा है company का यह company क्या है क्या काम करती है और यह व्यक्ति इस company के कौन से designation पर बठा हुआ है यही बताते रहते हैं पहली दो line हो में तो वो पहली दो line हो में तो यहीं बताते हैं पहली दो line is more like an intro इंट्रो रहता है क्या obvious सी बात है आपको पहले किसी case को समझाने के लिए पहले उस company को बताना पड़े हो company क्या है और उसके कोई ऐसे रेक्ति को बताना पड़ेगा कि उसका designation क्या है हाँ या ना तो एक छूटा से एक intro sort of रहता है फिर आता है उसके बाद बिटा एक major part यहां से जो कि starting का जो part होता है starting का part यह बताता है कि वो बहुत समय तक कोई अच्छा काम कर रहे थे और उन्होंने plan किया कि वो इस project के साथ जाना चाते है मैं hypothetical case study बता रहा हूँ mostly यह होता है कि पहले introduction दे दिया फिर उसके बोला कि उन्होंने decide कि कि इस साल से उनको profit बढ़ाने थे या फिर कुछ ऐसा काम करना हो कुछ भी profits बढ़ाने थे नया project लेके आना थे तो पहले वो एक introduction देंगे उस बात का कि क्या काम करने वाले हैं वो उस काम के अंदर यहां से ना problem identify होती है इस वाले पार्ट से यह जो इस वाला पार्ट ना इधर आपका actual question आता है actual question जो है वो यहां से चालो होता है कि फ़लाने आदमी ने यह notice कि कि वहिया हमारे यहां पे यह problem है है ना या उसका profit नहीं हो रहा पा रहा था और profit उसना identify कि यहां पर बताएंगे कि उसँ Spot प्राबलम की वज़े से पुरा नहीं कर पा रहे और last में आप से पूछते हैं कि वहिया अपना suggestion दो और वहिया अपना answer होता है answer होता है last में बोलते हैं कि वही अपना suggestion दो, आपको क्या लगता है कि Mr. X को क्या करना चाहिए इस situation में, कौन साइसा principle है जो उनको मदद करेगा इस case study को solve, लग इस problem को solve करने के लिए, तो बिटा वो कब बता पाओ कि जब आपको हर एक चीज़, concept चलिए याद होगी, तो मैंने तुम्हें एक pattern बताया case study solution किसको बताना है, आपको बताना है, ये case study है बाई साब, ठीक है, तो case studies का pattern याद रखना, यहाँ इस chapter से case studies काफी आगे, वाले सारे chapters के अंदर अंदर आने लग जाती है, first chapter से case studies ऐसा आना कुछ भी नहीं होता है, लेकिन second chapter के बाद से case studies भरपूर और भरपार बातरा में आ करते हैं, principles of management के NCRT solutions part 2, सबसे पहला question, short answers type question, हम इससे पहले very short questions कर चुके है, how is the principle of unity of command useful to management, अचे unity of command क्यों useful है management के लिए ज़रा देखना है, बिटा एक व्यक्ति, अगर एक व्यक्ति command कर रहा है सब को, एक व्यक्ति सब को order दे रहा है, कि तुम्हें ये करना है जवानों, हमारे खून का बदला, हमारे भाईयों के खून का बदला, हमें लेना ही पड़ेगा, how's the josh, hi sir, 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 ठीके, बिटा, क्या कर रहे हो आप, एक इनसान command दे रहा है बाकी सब को ठीके, कैसे explain होता है बिटा, इससे chaos खतम हो जाता है, confusion खतम हो जाता है, आपके unity of command में क्या होता है बिटा, जब एक इनसान अगर command दे रहा होगा ना, तो सब को directly बात पहुशती है, for example, जैसे मैं बोलूँ, अपनी पूरी team को, मैं बोलूँ कि guys, हमें इस month के end तक, हमें ये target complete करना है, हमें जो है, एक लाग बच्चों को पढ़ाना है, यह हमारा target है, ठीक है, मैंने बोल दिया, बात खतम, कोई इसमें ifs, buts, maybe, वगेरा कुछ नहीं, मैं हूँ, दूसरा कोई और आ गया, मैंने बोला, एक लाग बच्चों को पढ़ाना है, दूसरा लाग बोलता है साने दिसा ऐसे ही बोल रहे है, एक लाग बच्चों को पढ़ाना, मजाक की बात है क्या, मजाक की बात है क्या, बहिए एक काम करो, तुम तो पचास जार लेलो, पचास जार का आइडिया लेलो, है ना, पचास जार लोगों को बोल देते हैं, कि पचास जार लोग पढ़ा है एक इंसान बोलता है एक साथ लोगी क्लास तो तुम से समलती नहीं तुम 10,000 बच्चे पढ़ा होगे चुप चाप से सौ बच्चे पढ़ा हो जार से आदा बस तो बिटा क्या हुआ एक अबर कंफ्लिक्ट हो गया ना क्या उस हो गया ना मैं एक लाग की बात कर रहा हूं बहन ने भी काम दे रखा है उसको भाई ने भी काम दे रखा है मामा ने भी काम दे रखा है उसको दादा ने भी दे रखा है नानी ने भी दे रखा है दादी ने भी दे रखा है नाना ने भी दे रखा है एक ही आदनी को 40 काम दे दिये कोई ना कोई काम तो बोली जाएगा देखना या कोई काम तो पूरा नहीं होने वाला ग्यों नहीं होने वाला unity of command नहीं है एक को बोला भाईया इस जगह जाके दूद का पैकेट लेगा तो इस जगह जाके बोलते हैं प्रेस पर कपड़े उठा के लेगा भाईया तो दोनों काम बहुत दूर दूर है फिर एक बो रीफली चलता है क्योंस नहीं होता है और हर चीज इंसान फॉलो करता है तो प्रिंसिपल अ उनिटी आफ कमांड सेट इच इच सबादिनेट शुद रिसीव ओर्डर्स शुद रिसीव ओर्डर्स अं इंस्ट्रक्शन फ्रॉम वन बॉस उन्ली एक बॉस से ही वो इंस्ट्र करे एक वरकर को at a time at a at the same time same time पे he will get confused वो confused हो जाएगा to whom command should he follow किसकी कमांड इसको follow करना है वो confused ही हो जाएगा हो confused हो जाएगा किसकी कमांड को follow करे चालिस लोग अगर चार लोग इसको चार तरह की बाते बोलेंगे तो अब विस ये बाते ये तो confused जाएगा कि इसकी सुनू किसकी सुनू किसकी सुनू हाया ना तो इसलिए if unity of command is maintained अगर unity of command maintained हो in the organization, organization के अंदर it would help to avoid confusion, confusion आप दूर कर सकते हो among the workers, workers के बीच में conflicts among the superior and create better relationship with workers and manager बेटा जब बेटा जब एक worker को worker को चार अलग-अलग लोग अलग-अलग बाते करेंगे ना तो boss और worker के बीच में भी लड़ाई होती है superior subordinate के बीच में भी लड़ाई होती है है ना तो जैसे तुमने movies में देखा होगा movies में क्या देखा होगा कि यह मेरे को बोलता है मैं यह करूँ यह बोलता है मैं कर ओधेर मंद्र को घंटा हों ग्या जो मैं हर किसी की बात सुनते रहऊंगा कोई भी आएक बजा के चले जाएगा आपने देखा थिया ना मुवी चीज को शो करना चार रहे है unity of command unity of command तुमने एक और सीन देखा होगा, तुमने बोले लाश के बदले पैसल आने के लिए, हाँ, तुमने लाश के बदले पैसल आया ना, बोले पैसा दिया ना तुमको, नहीं पैसा कब दिया, तो लाश में लेके आया हूँ ना, अरे लाश मैंने मारा नहीं, लाश कहां से आई, अरे लाश यह वो लाश नहीं है रहे, तो लाश तुम्हारे बाप की का, बाप मर गया, बिटा वो सीन यहाँ थे तुम्हें, एक मूवी का, तो वो क्या है, confusion है, क्योंकि एक आदमी कमांड नहीं दे रहा है, पांच लोग मिलके कमांड दे रहे हैं, समझ आया, सेम वही चीज short answer type questions, short answer type questions, define scientific management, state any three of its principles, define करो scientific management, scientific management को define करिये और उसके अंदर तीन ऐसे principles बताये, चलिये जी, let's see, In the words of Taylor, scientific management means exactly what you want men to do and seeing that they do it in the best and the cheapest way, क्या बुला हमारे Taylor भाई साभ ने, Taylor भाई साभ ने बुला कि scientific management का मतलब है, knowing exactly, आपको पता है exactly आपको क्या करना है, इनसान को, आदमी को पता है कि क्या करना है और seeing that they do it in the best और उनको इसमें देखना क्यों सबसे बेस्ट तरीके और सबसे सस्ते चीपेस तरीके में अपना काम करके दे रहे हैं, बतला है आपको पता है आपको काम क्या करना है और आप सबसे बेस्ट तरीके में और सबसे increase the output, एक tool है, to increase the output, output को increase करने का, its quality and to reduce cost, उसकी quality को improve करने का, और उसकी cost को reduce करने का, और wastage भी कम से कम करने का, the emphasis replacement of, replacement क्या है, rule of thumb, rule of thumb को हम जो क्या कर रहे है, replace कर रहे है, that is personal judgment by scientific selected methods and tool, personal judgment के थूँ और scientific selected methods, scientific selected methods मतलब क्या, पूरा analyze किया गया, सब कुछ समझा गया, तब जाके हमने कोई decision लिया, principle बनाने का, बिटा, principles रातो रात नहीं बनते, principles बनाने में दिमाग लगता है, समय लगता है, सोच लगती है, ठीक है, इस बात को ज़रा ध्यान रखिएगा, the principles of scientific management are, principles क्या है, ज़रा देखेगा, science not a rule of thumb, मैंने क्या बोला था भी, कि rule of thumb को replace करने की बात करे, science but not the rule of thumb, harmony not discord, harmony not discord, harmony not discord क्या बोलता है, harmony का मतलब है, कि वह यहां हम यहां पे कुछ अच्छी बात कर रहे हैं, harmony means, for example, कि हम वहवार की बात कर रहे हैं, हम खुशाली की बात कर रहे हैं, ना की लड़ाए जगड़े की, ठीक है, हम चाहते हैं कि peace बना रहे है, एक अतरता बनी रहे, ना की लड़ाए जगड़े होते रहें, और cooperation not individualism का मतलब है, क्या रहे हैं, मैं, बस मैं, बस मैं, बस मैं, बस मैं, बस मैं, बटा, एक इसी बात पे ना मेरे को एक चीज भी आदा ही, कि management हो, या life हो, यह जो मैं है ना, यह बहुत बड़ा और बहुत ही खतरनाक हतियार है, जैसे हर युग में, हर युग में, एक ब पूरी आदतों को, दस मुखुट जो है, उसकी दस, दस मुखुट जो है, उसकी दस दिमाग जित्ते brain को तो दिखाता ही है, प्लस दस गंदी आदतों को भी दिखाता है, जिसके अंदर anger, arrogance, ego, और ना जानि कितनी सारी ऐसी दस चीज़े होती हैं, हम नहीं सिर्फ एक evil का व पातवरण चाहिए, तो हर जैसे युग में एक evil आया है ना, consider किया जाता है, कि इस युग में जो सबसे बड़ा evil है ना, वो कोई इनसान नहीं, वो खुद है, वो खुद है, और वो जो खुद जो है, वो क्या है, वो me, मतलब मैं, मैं, मैं सबसे बड़ा evil है आज की डिट म और इस युग में सबसे बड़ा evil ही मैं है, इस मैं के चक्कर में हम आपस में ही एक दूसरे को परशान करते हैं और एक दूसरे को नश्ट करने में लगे रहते हैं, इस मैं को अगर हमने ठीक कर लिया, तो भाया हम management भी कर लेंगे और जीवन भी बहतर जी लेंगे, अगर मै सिर्फ अपना फाइदा, मैं, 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 बिटा अगर मैं छोड़ दिया हमने, तो हमें एक बहतर सिर्फ management नहीं, जिन्दगी भी गुजार पाएंगे, जब management मैं छोड़ने से बन रहा है, तो जिन्दगी भी तो मैं छोड़ने से ही बनती है, हाँ या ना, अकेले आप इस दुनिया में, बिटा, पानी का गिलास भी खुद से नहीं पी सकते, ये बात याद रखना, पानी को भी purify करना पड़ता है, आप ये घर तक पहुचाना पड़ता है, उसमें भी इनसानों की ज़रूत पड़ती है, आप खुद अकेले sufficient नहीं है, आप साथ में रहे cooperate करें और सबके लिए काम करें, ऐसा नहीं सिर्फ खुद के लिए खुद के लिए, खुद के लिए भी करो लेकिन दूसरों के लिए भी करना बहुत ज़रूरी है, this is cooperation not individualism, clear, समझ आया कि individual subjectives या motives को पूरा करने के लिए काम मत करो, collective objectives को पूरा करने के लिए काम करो, ठीक है If, question number three, if an organization does not provide the right place for physical and human resource, अगर एक organization नहीं provide करती एक right place, right place for physical and human resource, physical या human resource के लिए in an organization, which principle is violated, what are the consequences of it? कि अगर मान लो, कि अगर एक organization does not provide the right place for physical and human resources, कि मतलब इनसान के लिए और टूल के लिए, अगर man material का सई से placement नहीं कर रहे हो, तो बताओ, क्या उसके consequences हो सकते हैं, और कौन सा जो है, principle violate हो रहा है, बिटा, it is as simple as that, order, order, देखो अपने को यहाँप क्या बोला है, अब देखो ना, तुम कैसे, कैसे जो है, यहाँपे खेला जाता है शब्दों के साथ, order का मतलब क्या होता है, order का मतलब अपनने पढ़ा है, हम वहाँपे बोलते है, order का मतलब होता है, orderly arrangement, orderly arrangement, orderly arrangement, orderly arrangement of man and man and material, orderly arrangement of man and material, ठीक है, आप इनसान को और आप जो है, material को सही तरह के से manage कर रहे हो, सही तरह से manage कर रहे हो, man and material, अच्छा, man and material, अब जब देखना, man को हम human resource भी बोलते हैं, man को हम human resource भी बोलते हैं, ठीक है, अगर मैं man की जगा human resource लिख दूँ, तो ठीक है न, क्या गलत बोला, HR क्या काम करता है, human resource का क्या काम है, human resource का क्या काम है, HR क्या करता है, HR का काम लोगों को manage करना होता है और इसको मैं अगर physically बोल दूँ कुछ, फिजिकल फिजिकल ठीक है तो फिजिकल या तो मैं क्या बोल सकता हूँ यह देखो क्या बहतरीन समझ आया है मैं फिजिकल को consider क्या जा रहा है material से material is a physical form material कभी intangible नहीं होता material हमेशा tangible होता है तो बिटा दो नाम को आपने दूसरे एक synonym से या अलग terms से अगर denote कर दिया तो उससे principle चेंज नहीं हो जाता पर यह conceptual study ही कहती है कि आपको पता चल जाए कि वह क्या कहलाता है तो order बिटा अब आपने दिखा होगा जैसे आप किसी mcdonald's में जाते हैं या किसी ऐसे बड़े restaurant में जाते हैं वहाँ पे खाना आपको तुरंट दो मिनिट में मिल जाता है आप order करो side में हो और आपको पूरा plate मिल जाती है order की क्यों क्योंकि उनका हर एक सामान और हर एक इंसान ऐसी जगह पे खड़ा है कि उनका हर काम बहुत जल्दी होता है उनका जो tray और table रहता है वो एक हाथ की दूरी पर उनके पास हर एक equipment होता है जैसे कि अगर वो एक जगह खाने जैसे मैं इस जगह खड़ा हूं और मैं burger बनाना चाहता हूं तो बिटा बंज यहां रख्या होंगे मैं निकाल के इदर रख दूँगा मेरे उस table के उस side पे एक टिकी मैंने रखा, sources मेरे पास यहां रख्या है तो मैंने इसे sources sources डाल दी है और बन को रखा, एक wrap paper लिया, wrap paper में इसको wrap किया और जाकर place कर दिया काम कतम, तो हर एक चीज़, मतलब इंसान और material दोनो manage orderly placement रोना चाहिए, हर एक इंसान को एक जगा मिलनी चाहिए और एक हर एक सामान को एक जगा मिलनी चाहिए, जैसे कि हम यहां पे आपको मैं example बताता हूँ बहुत easy example है, man और material का, तुमने एक चीज़ देखी होगी, बिटा, पापा कहां मिलेंगे पूरे घर में अपना घर है, तीन कमरों का घर है मान लीजे, जिसमें दाद दादी रहते हैं, आप रहते हो, आपका भाई रहता है, या बेहन रहती है और आपके ममी बापा रहते हैं, पापा ममी किसके रूम में मिलेंगे, दाद दादी किसके रूम में मिलेंगे, आप लोग कहां मिलोगे, आप और आपके भाई बेहन, आपके रूम में मिलोगे, हाँ या ना, अगर आप सेम रूम शेयर करते हो तो, तो बिटा क्या है, हर ए एक बिटा खाना बनाना है, तो एक बिटा जहां पर चूला रखा होगा ना, वहीं जाके खाना बनाईगा, क्योंकि उसे किचन बोलते हैं, है ना, अगर आपको फ्रेशन अप होना है, तो आप किसी बाथरूम नाम की जगे जो है अपना अलॉट की होगी, उदर आपको जाके शैंपू टाइप की चीज मिलेगी, तो शैंपू जाओ, शैंपू से ना हो, साबून से ना हो, साबून का मिलेगा, किचन में, नहीं ना, साबून आपको बाथरूम में मिलेगा, खाने की चीज का मिलेगी, लिविंग रूम में, नहीं, वो का मिलेगा, किचन में मिलेगा, सोफा कहा होगा चट पे नहीं कहा होगा living room में होगा तो बिटा हर एक चीज और हर एक इंसान orderly place होता है organization का example बता दो sir organization में इंसान को na cabins मिलते हैं cabins कि principal जो है वो कहां मिलेंगे principal cabin में मिलेंगे principal office में मिलेंगे है ना एक room allot कर दिया जाता है CEO साब कहां मिलेंगे CEO साब का अपना office है अपना एक room है उसमें मिलेंगे manager साब कहां मिलेंगे manager साब manager के cabin में मिलेंगे है ना तो यह सब चीजों का भी ध्यान रखना पड़ता है यह orderly arrangement हो गया और यह material जैसे मानलो technical कोई सामान रखना होगा तो टूल रूम होगा कोई सा टूल रूम होगा है ना टूल रूम होगा अगर hotel की बात करोगे तो hotel की सारी गंदी bed sheet और साफ सुतरी bed sheet कहां मिलेंगे आपको लॉंडरी रूम में मिली है ना तो यह सब चीजें का है बिटा समान और इंसान का orderly arrangement करना इसकी बात कर रहा है वेस्ट अफ टाइम इससे टाइम बरबाद नहीं होता अगर cabin ना लॉट करो ना मैं इंसानों को तो अरे मिशराजी को देखा क्या इधर नहीं कहा पर ऑच på तो कैंटीन वह साव मिश्रा जी आयो थे या नहीं नहीं वह चले गए अचा का चले गए बात्रूम का बॉल के नहीं अचा बात्रूम अचा व सब्सक्राइब आपको रूण सफर करी जाएगी as resources would not be available at the right time resources जो है right time पे available नहीं होंगे obstacle in smooth working in an organization obstacle, रुकावट है obstacle in the smooth working in the organization organization के अंदर smooth working की बात कर रहे एक obstacle की तरह काम करता है अगर मान लीजे अगर आप इसको ढंक से नहीं करेंगे तो ठीक है? चलिए जी explain any four points regarding significance of principle of management principles of management के four points significant बताईए कौन-कौन से है आप क्या समझ पा रहें इस point को चलो देखते है management principles are important due to the following reason management principle जो है na important है कुछ following reasons के वज़े से they provide managers with useful insight manager को काफी useful insight के साथ जो है वो लेके आते है reality में and help them to understand managerial situations managerial situations को understand करने में भी आपकी काफी help करते है they facilitate optimum utilization optimum utilization को facilitate करते है मतलब आप हर चीजे जो है without wastage अच्छे से भेतर तरीके से काम कर पाते हो of resources and effective administration administration अब काफी effective हो जाता है क्योंकि आप हर चीजों को एकदम optimally use कर रहे हो कोई भी दिक्कत कोई परिशानी के बिना use कर रहे हो है ना चलो जी ठीक है फिर आता है भी या they help managers to take significant decisions वो क्या कर रहे है help कर रहे है manager को एक significant decision लेने में based on logic rather than blind faith logics के उपर logics के उपर scientific management sorry they help managers to take scientific decisions scientific decision लेने में उनको help करता है rather based on logics rather than blind faith कि अंदा विश्वास से ज़्यादा वो believe करते है कि उनके उपर कुछ logic लाया जाए मतलब किसी चीज के उपर उनको logic मिले rather than just blind faith हो उस सदा वो चाते हैं कि logic हो किसी भी चीज के अंदर ठीक है उसकी बात करते है clear है बिटा समझ आया and the last point would be the last two points would be they establish certain ethics कुछ एक ethic build करते है which helps to fulfill social responsibility towards society society में social responsibility fulfill करने की बात करते है they establish certain ethics certain ethics को establish करते है which helps to fulfill social responsibility किसको help fulfill करने की बात करते है social responsibility को fulfill करने की बात करते है society के प्रति ठीक है they help organizations to adapt to changing business environment वो organization को help करते हैं adapt करने के लिए to changing business environment requirements क्या business environment requirements को change करने की बात कर रहे हो क्योंकि change होती है चीजें उनकी business environment dynamic nature का बदलता रहता है तो आप भी बोलोगे कि हाँ हमें भी उसके अनुसार बदलना पड़ेगा simple सी बात है न बिटा जब generation बदलती है तो उसके लिए products भी बदल जाते है अगर दाज़ादी की generation होती तो Nokia 33 अब भी famous होता लेकिन आज की generation के साब से they want high tech classy phones जो की हर चीज में हर aspect में बहुत अच्छे हो performance बहुत अच्छा हो जब business का environment बदलता है तो business को भी बदलना पड़ता है business के management को भी बदलना पड़ता है हर चीज को related है business का environment मतला business बदलेगा business बदलेगा तो management बदलेगा तो हर एक चीज से हमें यहाँ पे समझ आता है that we have to understand की क्या impact है और उसको कैसे हम manage करने वाले explain the principle of scalar chain and gang plan scalar chain क्या है और gang plan क्या है यह समझना हमें scalar chain बटा कैसी chain है कैसी एक chain है मान लीजे कि यहाँ पे लोग है लोग है यहाँ पे लोग है वो एकदम सीधा सीधा एक दूसरे से बात नहीं कर सकते अगर मान लो मुझे यह मान लीजे यह A है यह B है यह C है यह D है यह E है है ना अब देखो जरा अगर मान लीजे मुझे A को बात करनी है D से तो पता क्या करेगा पहले B को बोलेगा कि A को यह बता देना B C को बोलेगा कि D को बता देना C इसके पास जाएगा बोलेगा A ने तुम्हारे लिए कुछ मेसेज बेजाए ठीक है बोलो हर इनसान को लूप में रखो कि क्या कॉन्वर्जेशन हो रही है ऐसा ना हो कि आपके बीच में ही बाते हो रही हो और आपको पता ही नहीं कि भाई अब काम क्या हो रहा है आप अनावेर हो वज़ा टॉप लेवल मेरेजमेंट को यह नहीं पता कि लोवर लेवल मेरेजमेंट आपस में क्या काम कर रहे है अरे भाई यह मुझे भी तो बता कि रखो कि क्या काम हो रहा है ठीक है आल्सो ऐसी सिचुएशन को हम क्या बोलते है ठीक है सेम लेवल पर हम कम्यूनिकेट कर लेते है जिसका मतलब है हमारा जैसे बी डारेक्ट डी से बात कर सकता है ए डारेक्ट इसे बात कर सकता और इसी चीज़ को बोलते हैं गैंग प्लांक क्या बोलते हैं इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं गैंक प्लांक है, according to fuel, fuel के अनुसार organization should have a chain of authority, organization के पास एक chain of authority होना चाहिए, and communication, एक communication होना चाहिए, कि वह यह उनके पास एक chain होनी चाहिए, कि ऐसा देखो chain दिख रहा है आपको, और एक communication का उनके पास एक जरिया होना चाहिए, that runs from top to bottom should be followed by managers and their subordinate कि हर इंसान द्वारा ये manage करना चाहिए हर इंसान द्वारा ये follow करा जाना चाहिए, manager हो ये subordinate हो follow करना है, मतलब करना है gang playing refers to arrangement gang playing क्या है, एक ऐसा arrangement है जहां पे which two employees working at same level जैसे कि D और G same level पे है C और F same level पे, B और E same level पे है, चीक है तो आप क्या कर सकते हो employees working at same level can communicate with each other directly without following the scale and chain, scalar chain को अब जैसे D और G को पर communicate करना है, तो ID stillically कैसे करना पड़ेगा पहले DC को बताए, CB को BA को, E को, E को, EF को FG को, है ना, पर इतना लंबे समय नहीं हो आपके पास और आपको जल्दी communicate करना है, को business opportunity है, wait नहीं कर सकते इतनी देर तक, तो आप direct बता दो direct बता दो, ठीक है this is a short route has been provided so that communication is not delayed, एक shorter route है, एक छोटा route है, जिसमें क्या provide कर जाएगा, has been provided so that communication is not delayed, communication delay ना हो, ठीक है, communication में कोई भी delay ना हो question number six, a production manager at the top level in a reputed corporate Mr. Rathor holds the responsibility for ordering raw material in the firm, लो case study में क्या बता है था, पहली line आपको introduction की मिलेगी, है ना, introduction की मिलेगी, एक production manager at top level पे काम कर रहा है, reputed corporate पे reputed corporation है कोई सी Mr. Rathor नाम की कोई है, जिनकी जिम्मेदारी है, raw material खरीदना, business के लिए, ठीक है, वाइल डिसे, अब मैंने क्या बोला था, आपको मैंने भी question पढ़ा भी नहीं बेटा, आगे देखते जाना, while deciding on the supplier for the financial year 2017-18, he gave the order to his cousin at a higher price, उसने higher price पे अपने cousin को कोई भी order दे दिया, instead of the firm's usual supplier who is willing to lower the rates for the order, कि अपने रिष्टदार कोस्ट ने higher rate पे supply कर जैसे कि मैं क्या हूँ, मैं production manager हूँ, मेरी जिम्मेदारी है raw material खरीदना, अब मेरा कोई cousin था, मैंने बोला, अपना family family काम है, तुम 110 का बेच रहे हो, ये भी 110 का बेच रहा था, पर इसने बुला, मैं 100 में कर दूँगा, मैंने बुला, नहीं नहीं, मेरा तो अपना हिसाब किताब है, bias do में, मैं जो अपने भाही को दूँगा ये वहला काम, तो मैंने 110 पे इसको बेचना चालो कर दिया, ठीक है, 110 पे इसको बेचना चालो कर दिया, which principle of management was violated by the Mr. Rathor, Mr. Rathor द्वारा कौन सा जो है आपका violate किया गया principle, अच्छा तुम्हें याद है कुछ ऐसा कोई कि bias नहीं होना चाहिए, ऐसको principle याद आ रहा है, मेरे को याद आ रहा है, ठीक है, what are the positive impact of following the above identified principle, और positive impact क्या है, उपर वाले principle जो भी use हो रहा होगा है, यहाँ पर violate हुआ है, अगर उसको use करेंगे तो उससे क्या फायदा मिलेगा, बिटा कुछ याद आ रहा है, मैंने पढ़ाया था आपको, बताओ, याद आ रहा है, सोचो ज़रा, और अगर हूँ, तो comment section में मुझे answer जरू करना, it is principle of management violated by the Mr. Raathor, is subordination of individual interest to general interest, following can be positive impact, following क्या हो सकता है, positive impact of the above identified principle, it brings a coordination between, क्या होता है बिटा, coordination लेके आता है, किसके बीच में, organization के बीच में, और personal goals के बीच में, as employees are not focused towards group goal, group goal के उपर focus नहीं है भाया इनका, in order to get personal benefit, personal benefit करने के लिए, it facilitates achievement of organization goal, organizational goal ही इसलिए अचीव कर रहे हैं, कि भाया, personal benefit इनका पूरा हो जाए, ठीक है, इसलिए क्या कर रहे हैं, हमेशा बुला जाता है इस principle में, कि अगर आप personal benefit को target करोगे, तो company कभी grow नहीं कर पाएगी, और आपका भी growth रुख जाएगा, आपके personal जो goal है न, वो achieve होई नहीं पाएगे, आप वो कर लोगे लेकर उसका benefit नहीं मिल पाएगा, company पैसा तब देगी जब खुद कमाएगी, और आप अपना अपना करने में लगे हो, तो उस चेकर में कम नहीं पैसा नहीं कमा पा रही है, तो अपने interest को त्याग दो, और general जो सबके हित में है, उसके उपर ध्यान दो, तब ही जाके organization आगे बढ़ पाएगी, और यहीं ये principle भी कहता है, hence we are done with this short answers video, अपने बास अलग channel भी है, तो उसको जाके भी आप subscribe कर सकते हो, UB board, Bihar board, MP board, यह सारे के सारे boards या CBSC board doesn't matter, आप सारे के सारे लोग आके यहाँ पर वीडियोज देख सकते हो, बिटा यह सारी वीडियोज निशुल के हैं, फ्री हैं, Magranit Brains की website पर जाके, Magranit Brains के YouTube चैनल पर जाके भी आप सारी वीडियोज देख सकते हो, इंडिया के best of the best teachers से, ठीक है, और बिटा, iPad हो, mobile phone हो, laptop हो, doesn't matter, आप किसी भी point पर जाके, किसी भी device के थूरू, बस internet होना चाहिए, और समय होना चाहिए पढ़ने का, तो कि आप निकालेंगे, यह बहुत जरूरी है, paper भी आ रहे हैं, तो बिलकुल इसको जाके, वीडियोज देख सकते हैं, KG1 से लेके 12 तक के सारे के सारे students, इंडिया के सारे best teachers से पढ़ सकते हैं, और नहीं सिर्फ पढ़ना free में, लेकिन उसके साथ अच्छा अगर आपको notes चाहिए तो, e-notes और e-books, बिटा ये भी available है, अगर आपको 95% प्लस परसेंट लाने हूँ, या 100 out of 100 लाने हूँ, तो भी आपके लिए ये notes वगेरा बहुत ज़़दा important है, description box में link है, वहाँ से आप available कर सकते हो, इन notes और books को, बिटा, also one thing, आपका जो, ये notes है, ये हम teachers द्वारा बनाये जाता है, तो उस पर margin of error के chances ना के बरावर हो जाते हैं, तो जो answer आप देखते हो, वही लिख के आते हो, इसलिए पहले भी लोगों के 100 में से 100 आए, इस बार भी आए हैं, आगे भी आएंगे, और आप ही लोग लेके आने वाले हो, तो बिटा, description box में लिंक है, उसको जाके press करके, आप notes और books को avail कर सकते हो, e-notes और e-books को, और आप चाहो, तो हमें दूसरे social media platforms पर भी follow कर सकते हो, जो कि है YouTube, Facebook, Instagram, Twitter and Telegram पर भी, I hope you guys like the video, thank you so much.